असलाम लेकुम फ्रेंड्स वेल्कम टू फेमिनास किचन आज हम लाएंगे चिकन विंग्स कड़ी जिसके लिए हमें चाहिए के चिकन ये तक्रीबन एक किली चिकन विंग्स है दोबर साइज के टमाटर फाइनल जॉब अध्रिक लेशन का पेस्ट तक्रीबन एक टेबल स्पून है तक्रीबन आधा कप दही स्पाइसिस है सुर्ख मेर्च हल्दी नमक गरम मसाला और कसूरी मेथी ये भी एक टेबल स्पून सुका दन्या तक्रीबन एक टेबल स्पून हारा दन्या और हरी मेर्च गार्निशिंग के लिए तक्रीबन एक कप वेजटेबल आइल सबसे पहले एक पैन लेंगे और इसमें ऑल डालेंगे और साथ ही विंग्स एड़ कर देंगे विंग्स को हमने इतना पका रहा है कि इसका कलर चेंज हो जाएं तक्रीबन लाइट ब्राउन हो जाएंगे तक्रीबन तीन से चार्विक पकने के बाद इसका कलर चेंज हो गया है अब मैंस में थोड़ा सा नमप और थोड़ी सी हल्दी आड़ करूंगी तक्रीबन हाफ टेबिल स्पून इसे मजीद पकाएंगे अब मैंस का जो अपना पाइट था इसको खुश कर देंगे और तक्रीबन इसको और भूनेंगे इसका कलर और चेंज हो थोड़ा थोड़ा से देखें लाइट ब्राउन होना शुरू हो गया है तक्रीब पार से दस मित तक हम इसको इसे ही चमाच चलाते रहेंगे इसको अब तक्रीबन टमाटर को नरब होने तक बोलेंगे और इसमें अधर क्लेसन का पेस्ट आड़ कर देंगे और इसको ची तरह से मिक्स करेंगे अब इसमें सुकादनी आड़ करेंगे और दो बारा चमाच के साथ तक्रीबन 10-15 मिन तक मूर बोलेंगे अब इसमें साइज स्पाइसे आड़ कर देंगे अब इसमें साइज स्पाइसे आड़ कर देंगे जब सारे मसाले पक जाएंगे तब हम इसमें वो जो फ्राइड विंग्स आड़ करेंगे तक में पांच मिन तक हम इसको बुनेंगे अब आप इसमें जो विंग्स आड़ कर देंगे विंग्स आड़ी पके हुए है इसलिए इसको इतना पकाने की जरूरत नहीं है बस जो मसाले हैं जो स्पाइसे हैं वची तरह से विंग्स के साथ लग जाए आंच है वह हमारी मेडियम होगी विंग्स आप तक्रिबा हमारे पक के त्यार हो गया है अब इसमें मैं हराधनिया डाल दूंगे अब फ्लेम आफ कर दी मैंने अब मैं इसको रिशाओट करूंगी यह देखिए विंग्स कड़ी बनके त्यार हो गी है यह बहुत ही मज़ेदार होती है आप इसको अपने किचिन में जलू ट्राइक कीचीगा अगर आपको रेस्पी पसंद रही है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक शेयर करें और कमेंट करना बुलिया लाफेज